हाई दोस्तों आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चाल महा माय सेलेक्शन में तो फ्रेंट्स उत्तर प्रदेश पब्लिक सर्विस कमिसर में आपका प्री 2021 का ओनलाइन फॉर्म आया है फ्रेंट्स आप इस फॉर्म को बर सकते हैं अगर आप यूपी पीसी की तेय कर रहे हैं तो आपके लिए बहुत बड़ी खुसकवडी है मैं बताऊंगा कितनी वेकंसी निकली है और कब से फॉर्म फिलप आपका स्टार्ट हो रहा है तो चलिए फ्रेंट्स जो भी पहले पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं सबसे पहले हमारे चैनल महा माय 210 क्या है फॉर्म फिलप का लासट टैट है अगर बात करें प्रीग्जाम डेट का तो देखिए प्री जो इग्जाम है आपका जा दिन नहीं करीबन आपका कहें तो 3 महाना बार आपका प्रीक्जाम 13 June 2021 को अपका प्रीक्जाम हो जाएगा अगर आप युप पैसेट रुपया मात्र पैसेट रुपया में आप फॉर्म भर सकते हैं और पी-एच कैंडिएट के लिए फिजिकली हैंडिकाप कैंडिएट को पचीस रुपया फॉर्म फिल अप में लगेगा एज लिमिट क्या है तो एज लिमिट का अगर बात करें न तो 400 पोस्ट जो है टोटल वेकंसी है चार सो वेकंसी है फ्रेंट्स टोटल अच्छी खासी वेकंसी आई है यूपी-पी-एस्सी में एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का बात करें तो बैचलर डिगरी आपके पास होना चाहिए यहाँ पास क्या है लिजिबिलिटी क्राइटेरिया है नेक्ट बात करते है अगला क्या है देखिए कौन-कौन से पोस्ट आपके निकले में है आपके यूपी-पी-एस्सी में तो सब रेजिस्टार का पोस्ट है असिस्टेंट प्रोसेक्यूटिंग ओफिसर जिनके पास बैचलर डिग्री इन लॉओ है वो इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं दूसरा पोस्ट है डिस्टिक बासिक सिक्षा दिकारी, ऐसोसियेट, डायोस, और अधर इक्यूबाइलेंट अबिस्टिक अप्लाई करना चाहते तो मास्टर डिग्री अगर आप किसी भी स्ट कंट्रोलर लिगल मेजरमेंट ग्रेड वन ग्रेड टू के लिए लिजीबल होएंगे अगर आपने बैशिलर डिग्री इन आर्ट सेट विच सोचिल ओजी और तो अब असिस्टन लेवर, कमिशनल पोश्ट के लिए लेजीबल हैं, बाचलर डिगरी इन सोचिल ओजी, सोल साइनस, और हो साइनस, और सोचिल वर किया है तो district program officer के लिए आप क्या है eligible है लेस्ट बात करते हैं देखे फ्रेंट्स बहुत सारे posts हैं अलग-अलग different different विभाग में है senior lecturer and diet के लिए आपका master degree with B.A. होना चाहिए आपका ठीक है आठफा नमर जो है district probation officer master degree in psychology, sociology और social work और any qualification equivalent there to or post graduate diploma in any branch of social work अगर इससे आपने किया है graduation, master degree तो आप इस post के लिए eligible है next आपका अगर 9 नमर का बात करें तो child development project officer के लिए bachelor degree आपके पास sociology, social work, bachelor degree in agriculture, home science और any qualification equivalent होने चाहिए अगर बात करें master degree in chemistry आपके पास है as one of the subject और bachelor degree in food technology dairy technology, bio technology और wild technology और agricultural science, veterinary science और biochemistry, microbiology और master degree in chemistry और degree in medicine तो ये eligible होंगे designated officer food safety officer के post के लिए next आपका बात करें statistical officer के लिए कौन से degree की requirement है तो master degree आपके पास mathematics और mathematical statistics और statistics और agricultural statistics के आपके पास degree होना चाहिए next आपका post है district keen officer, UP agricultural service group B development branch bachelor degree in agriculture आपके पास होना चाहिए तब आप इस post के लिए eligible होंगे next क्या है labor enforcement officer bachelor degree with economics होना चाहिए और भी आप देख सकते है principal के लिए master degree in any subject चाहिए L.T. diploma चाहिए assistant research officer के लिए master degree in chemistry ministry मांग रहा है educational qualification अगर बात करें assistant director hoti culture के लिए तो आपका agriculture मांग रहा है ठीक है next अगर बात करें manager, administration और general के लिए MBA आपके पास होना चाहिए और equivalent degree आपके पास होना चाहिए तो friends यह सब post और कौन-कौन से post के लिए कौन से बंदे apply कर सकते हैं और उसकी क्या-क्या eligibility है मैंने आपको बता दिया मैंने आपको age limit बता दिया कितनी vacancy है बताया application fees कितना है और कब आपका exam होगा यह भी बताया तो friends उमीद करता हूँ यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा हमसे जोगे रहने के लिए महा माय सेलेक्शन सब्सक्राइब करना है friends और like बटन दबाईए कि इस तरह के वीडियोद आपके लिए लाता रहूँ धन्यवाद